हेलो स्टूडेंट्स, विकास से है। आज हम करने वाले हैं CLASS 6 का chapter second, diversity and discrimination. ये जो चैप्टर है ये CIVICS का चैप्टर 2 है। इसमें हम पढ़ने वाले हैं Diversity and Discrimination के बारे में। देखो, हमारा जो INDIA है वो एक डेमोक्रेटिक नेशन है। डेमोक्रेटिक नेशंस में जहाँ पर लोगों के पास पावर बहुत ज़्यादा होती है, मतलब लोग जो होते हैं वो सुप्रीम पावर होल्ड करते हैं, वो डेमोक्रेसी होती है। लेकिन हमारे यहाँ सिर्फ ये नहीं है कि लोगों के पास पावर है, लोगों के अंदर मतलब जो देश है, देश के अंदर बहुत सारी Diversity भी है। मतलब डिफरेंट कास्ट ऑफ पीपल रहते हैं, डिफरेंट रिलीजन के लोग रहते हैं, ठीक है, डिफरेंट कलर के लोग रहते हैं हमारे INDIA में। तो ये इसे हम कहते हैं Diversity, मतलब जहाँ पर बहुत वैरायटी ऑफ पीपल्स रहते हैं या वैरायटी ऑफ चीज़ें होती हैं, उसको हम Diversity बोलते हैं, ठीक है। अब जहाँ पर Diversity होगी वहाँ पर डिस्क्रिमिनेशंस भी लाजमी है कि होता ही है, चाहे लार्ज स्केल में ना हो, थोड़ा ही हो, बट हमें देखने को मिलती है डिस्क्रिमिनेशन। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि डिस्क्रिमिनेशन का मतलब क्या होता है। देखो, डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है सिंपल सा कि जहाँ पर हम किसी भी ग्राउंड के ऊपर हम किसी को डिस्क्रिमिनेट करते हैं, मतलब किसी को नीचा दिखाते हैं या उसको हम ये कहते हैं इनइक्वालिटी करते हैं, मतलब इक्वालिटी जहाँ पर ना हो, ये कह सकते हैं हम। या फिर हम कह सकते हैं कि उनमें भेदभाव करना, ठीक है, तू गरीब है, तू अमीर है, ठीक है, तू अपर कास्ट है, तू लोअर कास्ट है, तेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो है, ये सब डिस्क्रिमिनेशंस होती हैं, ठीक है। तो दो टर्म्स इस चैप्टर में हाईलाइट करी गई हैं, पहला है Diversity, दूसरा है डिस्क्रिमिनेशन। और ये बहुत ही इनका डीपर मीनिंग है हमारी सोसाइटी में, और इन सब चीज़ों को आप अपनी सोसाइटी में आसपास मतलब फील भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं कि आपके आसपास ये सब चीज़ें हो रही होती हैं। तो पहला जो टॉपिक है वो है डिफरेंस एंड प्रीजुडाइस। देखो, डिफरेंस का मतलब क्या होता है कि आप किसी में भेद करते हो। भेद मतलब आप जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बताता हूँ कि आपके मम्मी पापा ने बोला कि पड़ोस में जो लड़का है राहुल, वो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है, ठीक है, और आप नहीं पढ़ाई करते या कोई और पढ़ाई नहीं करता, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, वो स्पोर्ट्स में भी अच्छा है, ठीक है, और आप स्पोर्ट्स में नहीं अच्छे हो, ठीक है, वो ड्राइंग में भी अच्छा है, कल्चर एक्टिविटीज़ में भी अच्छा है, आप नहीं हो, वो वैसे भी बहुत एक्टिव है और आप नहीं हो। तो ये सब डिफरेंस हो रहा है, ठीक है, मतलब आप में और एक पर्सन के बीच में डिफरेंस हो रहा है। और ये डिफरेंस हमारी जो डेमोक्रेटिक नेशन है वैसे होना तो नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी हमारे जो नेशन है ये डिफरेंस हमको काफ़ी लंबे समय से देखने को मिल रही है। क्योंकि देखो हमारे यहाँ बहुत, INDIA कोई छोटा सा नेशन नहीं है, INDIA बहुत बड़ा नेशन है, ठीक है। यहाँ की जो आबादी है वो 135 करोड़ है, 135 करोड़ के आसपास यहाँ की आबादी है। तो इतनी बड़ी पॉपुलेशन का देश और जहाँ पर डिफरेंट कास्ट, कल्चर और रीजन के लोग रहते हैं, वहाँ पर ये सारी चीज़ें मतलब उसको होल्ड अप करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। डिफरेंस देखने को मिलते ही मिलते हैं, क्योंकि लैंग्वेजेस काफ़ी हैं, कास्ट काफ़ी हैं, रीजन काफ़ी हैं, ठीक है। क्योंकि हर कास्ट के अंदर, हर रीजन के अंदर भी Diversity है, हर रीजन के अंदर भी डिफरेंस है। अब हिंदू की बात कर लेते हैं, हिंदुओं के अंदर भी कितने सारे वन सिस्टम थे पहले के टाइम में। कोई ब्राह्मण है, कोई राजपूत है, कोई क्षत्रिय है, कोई आ, कोई वैश्यस कम्युनिटी से आता है, कोई शूद्रस कम्युनिटी से आता है, मतलब डिफरेंट कम्युनिटीज़ के लोग यहाँ पर रहते हैं। Just minute. And next next क्या है, प्रीजुडाइज। प्रीजुडाइज का मतलब क्या होता है, जब हम कभी किसी पर्सन को नेगेटिवली जज करते हैं, ठीक है, जज करते हैं, या हम कह सकते हैं कि भाई ये जो है हमसे इन्फीरियर है, मतलब जो ये पर्सन है ना, ये पर्सन हमारे बराबर का नहीं है, उसको हम प्रीजुडाइज बोलते हैं। यहाँ पर देखो मीनिंग भी है इसका, एक बार हम इसको देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं। Prejudice means to judge other, uh, other people negatively or see them as inferior. When we think that only one particular way is the best and right way to do things, we often end up with not respecting other. जब हमें ये चीज़ होती है कि हम ही सुपीरियर हैं या हम ही ये काम कर सकते हैं या इसका एक ही तरीका है काम करने का, ठीक है, और हम दूसरे को ये सोचेंगे कि भाई ये तो मतलब ये पसंद तो राइट नहीं है इस काम को करने के लिए, या हम उसको थोड़ा ये समझे कि भाई ये तो लायक ही नहीं है, या हम ये कहते हैं कि किसी को डिस्क्रिमिनेट कर दें कि भाई ये पर्सन जो है ये तो बहुत गरीब है, ये तो हमारे लेवल का ही नहीं है, तो इसे प्रीजुडाइज बोला जाता है। जब हम चीज़ों के ऊपर देखते हैं कि भाई ये पर्सन या ये कम्युनिटी या ये रिलीजन हमारी कम्युनिटी के लायक नहीं है या लेवल का नहीं है, इसको हम बोलते हैं प्रीजुडाइज, ठीक है। अब प्रीजुडाइज का भी ना आ, बहुत मतलब एग्जांपल्स आप देख सकते हो, जैसे कि इसमें भी एक एग्जांपल दिया है। If we think the English is the best language and other language is not important, we are judging, we are judging this other language negatively. अब देखो ये चीज़ हमारे सोसाइटी में भी काफ़ी है।
हमें ये लगता है कि जो इंग्लिश बोलता है वो सुपीरियर है और जो हिंदी बोल रहा है, जिसको हिंदी बो, इंग्लिश बोलनी नहीं आती, वो इन्फीरियर है। मतलब क्या आ रहा है कि एक डिफ्रेंशिएट क्रिएट हो गया कि भाई ये जो इंग्लिश बोलेगा वो तो बहुत इंटेलिजेंट है। अब कॉन्वेंट के बच्चे बहुत अच्छी इंग्लिश बोलते हैं तो भाई कॉन्वेंट के बच्चे जो हैं वो तो बहुत इंटेलिजेंट है। ऐसा नहीं होता। लैंग्वेज सिर्फ एक कम्युनिकेटिंग का, ठीक है, रीडिंग और राइटिंग का एक एक मेथड है, ठीक है, एक मीडियम है। लेकिन अगर हम उसको जज करने लग जाएं किसी की इंटेलिजेंस से तो वो कहीं ना कहीं गलत होगा, क्योंकि ज़रूरी नहीं, कभी कभार ऐसा होता है कि हिंदी मीडियम के बच्चों की भी कमांड इतनी अच्छी होती हिंदी में या किसी और सब्जेक्ट में, मैथ्स में, ठीक है, कि साइंस में, कि हमें भी देख के हैरानी होती है कि वाह ये तो बहुत इंटेलिजेंट है। क्योंकि नॉलेज सिर्फ इंग्लिश से नहीं बढ़ती, नॉलेज तो उस सब्जेक्ट को, उस टॉपिक को समझने से आती है, ठीक है। तो ये भी एक प्रीजुडाइज है कि भाई इंग्लिश लैंग्वेज को आप सुपीरियर समझो, बहुत महान समझो, बहुत बड़ा समझो, जो इंग्लिश बोल रहा है वो तो बहुत बहुत अच्छा पर्सन है। ये भी सोसाइटी में एक प्रीजुडाइज का कारण होता है। नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा, क्रिएटिंग स्टीरियोटाइप्स। देखो स्टीरियोटाइप्स का मतलब क्या होता है, आपने सुना होगा कि लोग कहते हैं कि भाई इसकी जो है ना सोच जो है ना बहुत पिछड़ी है, नैरो सोच है, ठीक है, नैरो सोच है इसकी, बहुत पिछड़ी सोच है, ठीक है, ये जो पर्सन है ना भाई इसकी तो पुरानी सोच से है, ऑर्थोडॉक्स एक वर्ड भी यूज़ होता है। सो स्टीरियो जो टाइप्स होते हैं ना, उनका यहाँ पर मतलब वो हुआ जिनकी सोच जो है वो किसी पर्टिकुलर चीज़ को लेकर ना बनी हुई है, जो कि बहुत पुरानी भी है। दूसरी चीज़ ये कह सकते हो सोसाइटी के लिए ठीक भी नहीं है। अब जैसे हम कहते हैं ना कि गर्ल और बॉय में डिफरेंस करना, ठीक है, कि बॉय बॉर्न होगा, गर्ल बॉर्न होगा, बट ये लोग कहते हैं बॉय चाहिए गर्ल चाहिए, ठीक है, तो ये एक काइंड ऑफ स्टीरियोटाइप्स है, ठीक है, जहाँ पर हमें क्या होता है ये पता लगता है कि जो लोग हैं उनकी सोच जो है ना वो कहीं ना कहीं सीमित है, ठीक है, उनकी सोच इतनी ब्रॉड नहीं है, क्योंकि वो ये सोचते हैं कि सोसाइटी में फीमेल्स को राइट्स इतने नहीं मिलने चाहिए, या जो लोग हैं वो मेंस, जो मेंस हैं उनके पास ज़्यादा पावर होनी चाहिए, ठीक है, या मेंस जो हैं वो फीमेल से ऊपर हैं। ये सब स्टीरियोटाइप्स लोग होते हैं, ठीक है, जो सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेट करते हैं, कहते हैं कि भाई ये रिलीजन है, ठीक है, ये रिलीजन बहुत अच्छा है, ठीक है, और बाकी सारे रिलीजन ख़राब हैं। तो ये भी सारे स्टीरियोटाइप्स की ही आइडियोलॉजीज़ हैं, ठीक है, जो ये बात करते हैं कि स्टीरियो सॉरी जो ये बात करते हैं सोसाइटी में एक ही पर्टिकुलर इंसान या कम्युनिटी या रिलीजन या ग्रुप ऑफ पीपल्स, ठीक है, वो अच्छे हैं, बाकी बाकी जो भी लोग हैं, ठीक है, वो एक तरीके से इन्फीरियर हैं। सो, आज के लिए हम बस इतना ही करेंगे, ठीक है, बाकी जो होगा हम नेक्स्ट टॉपिक में देखेंगे।